Hi friends, how are you? आपका Turtle कैसा है? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो आज का वीडियो इन सब्जेक्ट पर है कि हमारा कछुआ बीमार क्यों होता है। जी हाँ फ्रेंड्स, हमारा कछुआ क्यों बीमार होता है? सो फ्रेंड्स, हमारी ही कुछ गलतियों की वजह से हमारा कछुआ बीमार होता है। हम हमारे कछुआ को खुले घर में घूमने छोड़ देते हैं। ऐसे में क्या होता है दोस्तों कि कभी-कभी हम कीटनाशक दवाई अपने घरों में डालते हैं और कछुआ घूमते घूमते गया और खा लिया। ऐसे में उसे उल्टी होने लगती है, बीमार पड़ जाता है और हमारी समझ में नहीं आती है। कभी-कभी क्या होता है, हमारी काम वाली फ्लोर क्लीनर डालकर घरों में पोछा लगाई और पानी को बाहर डाल दिया। जो भी कछुआ पी लिया, इसके कारण भी उसे इन्फेक्शन हो गया और हमें पता नहीं चल पाया। कभी-कभी घरों के किसी कोने में या दरवाजे में दब गया, जिसके कारण उसका सेल क्रैक हो गया और हम समझ नहीं पाते। फिर उसमें धीरे-धीरे इन्फेक्शन होने लगता है। कभी-कभी कहीं ऊंचे जगह में चढ़ गया और वहाँ से गिर गया या किसी जाली में भी फंस गया, इससे भी उसे चोट लग गई और कभी-कभी उसके स्किन भी छिल जाते हैं या कट जाते हैं और वो धीरे-धीरे घाव बन जाता है और हमारा कछुआ बीमार पड़ने लगता है। मैं कितनी बातें बताऊँ, बहुत सारे रीजन्स हैं इनके बीमार होने का। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारे छोटी-छोटी गलतियाँ को अगर हम ध्यान दें तो हमारा Turtle को कोई बीमारी नहीं होगी। हाँ फ्रेंड्स, एक और बात, ये एकदम से बीमार नहीं पड़ता है, धीरे-धीरे बीमार पड़ता है, जिसके कारण हमें समझने में टाइम लग जाता है। इसलिए हमेशा अपने निगरानी में रखिए और अच्छे केयर कीजिए, तभी हमारा Turtle बीमार नहीं होगा। सो गाइज़, आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय।